नमस्कार, StudyIQ IAS Hindi में आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है और मैं हूं वीरत दुबे। और आज मैं Supreme Court के द्वारा दिए गए एक विशेष बयान के बारे में चर्चा कर रहा हूं जो अभी हाल ही में दो दिन पहले दिया गया है, जिसके अनुसार Supreme Court ने कहा है कि सजा बढ़ाने से पहले आरोपी को notice देना अनिवार्य है। तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण बात है जो Supreme Court की तरफ से जो दूसरे सबॉर्डिनेट कोर्ट्स हैं या फिर निचली अदालतें हैं उनके लिए कही गई है। अब इस पूरे मामले को हम समझेंगे कि किस मामले को ध्यान में रखते हुए Supreme Court ने ये स्टेटमेंट जारी किया है और इसकी ज़रूरत क्यों है। न्याय जो होता है, जब हम जब हम चाहे अपराधी के तौर पर हो या फिर हमारे ऊपर कोई आरोप लगा हो या फिर हमें किसी के खिलाफ कोई न्याय चाहिए हो, इन सब चीज़ों की ज़रूरतों को पूरा करने के लिए हमें न्यायालयों का रुख करना पड़ता है। और जब न्यायालय न्याय देने में किसी जगह पर चूक जाते हैं तो उनकी निगरानी करने का काम Supreme Court बेहतरीन तरीके से करता है। उसका विशेष उद्देश्य ये होता है कि किसी भी नागरिक के कानूनी या फिर सामाजिक या फिर जो संवैधानिक अधिकार इत्यादि हैं वो सुरक्षित रखे जा सकें, यानी हमारे जो अधिकार हैं उन अधिकारों को सुरक्षित रखने और उस पर निगरानी करने का काम Supreme Court करता है। और इस अधिकार क्षेत्र के कारण वह अपनी निचली अदालतें जो हैं, चाहे वो High Court हो या फिर जिला कोर्ट हो या फिर दूसरी कोई भी अदालतें हो, उनको किसी प्रकार का संदेश या फिर notice जारी कर सकता है। तो मामला क्या है, चलिए मामले को समझते हैं। सबसे पहले मामला जो है वो राजस्थान High Court से रिलेटेड है। हत्या के एक मामले में राजस्थान High Court में कुछ अभियुक्त थे, मतलब ऐसे लोग जिनको जो है सजा दी गई थी, द्वारा अभियुक्तों को आजीवन कारावास की सजा दिए जाने के बाद Supreme Court की दो जजों की एक पीठ ने उक्त आदेश जारी किया है। तो हुआ यूं है कि एक घटना घटित हुई कई साल पहले, जिसमें एक महिला और उसके परिवार के कुछ सदस्यों के साथ में कुछ लोगों ने मारपीट की और इस मारपीट में मतलब मामला बहुत आगे बढ़ गया और उसके पश्चात जो है उस महिला के परिवार के चार सदस्यों की हत्या हो गई। तो जिन अभियुक्तों ने इसकी हत्या करी उसके वो उसके खिलाफ जो है जो ट्रायल कोर्ट है उसमें सजा जो है वो दी गई। तो जो सजा दी गई वो आजीवन कारावास की सजा दी गई। ठीक है, सजा कौन सी दी गई? आजीवन कारावास की। आजीवन कारावास ये जो है सजा दी गई। जिसके खिलाफ जो अभियुक्त थे वो वहां से कहां चले गए? High Court चले गए। यानी सजा सेशन कोर्ट में पाने के बाद वो कहां अपील कर देते हैं? वो अपील कर देते हैं High Court में।
और जब ये High Court में अपील कर देते हैं तो फिर यहाँ पे मामला है कि उसी में ये कहा गया है कि High Court कौन सा है, राजस्थान High Court है। तो राजस्थान High Court ने अभियुक्तों के ऊपर वो जो अपील आई थी, याचिकाकर्ता यही लोग थे, तो याचिकाकर्ताओं की जो अपील आई है वो आई थी दोष सिद्धि को चुनौती देने के लिए। जो यहाँ पर दोष सिद्धि हुई है और जिसके खिलाफ सजा हो गई, भाई दोष सिद्ध हो गया तो सजा हो गई, तो उस दोष सिद्ध के, ध्यान रखेंगे, दोष सिद्ध के खिलाफ, दोष सिद्ध के खिलाफ जो है अभियुक्तों ने याचिका लगाई। कहां लगाई? Supreme Court, High Court में लगाई, राजस्थान High Court में लगाई। तो उसको चुनौती दी गई, जो दोष सिद्धि जो था जिनके ऊपर जो सेशन कोर्ट के द्वारा लगाया था, उसको चुनौती जो है अपीलकर्ताओं के द्वारा वहां करी गई। अब High Court से गलती यहां पर यह हुई है कि उन्होंने इन याचिकाकर्ताओं की जो यहां पर आजीवन कारावास उन्हें हुआ था, उन्होंने ये पाया कि तुम यहां अपील करने आए हो, बल्कि इसको और बढ़ाया जाना चाहिए, तो इन अपीलकर्ताओं की सजा को उन्होंने बढ़ा दिया। लेकिन यहां क्या High Court इस प्रकार से सजा नहीं बढ़ा सकता है, ये कहने कहना चाह रहा है Supreme Court अपने इस बयान में, या फिर वो ये कहना चाह रहा है कि आप सजा बढ़ा सकते हैं लेकिन बढ़ाने से पहले एक बार बता दीजिए। तो Supreme Court ने यही कहा है यहां पर कि सजा बढ़ाने से पहले, इसका मतलब सजा बढ़ा सकते हैं, आरोपी को notice देना चाहिए था, जो कि उच्चतम न्यायालय ने नहीं किया, उच्च न्यायालय ने नहीं किया। अब मान लेते हैं कि notice देने के बाद अगर वो सजा बढ़ा देते और ये बगैर notice दिए सजा बढ़ा दिए, तो अंतर क्या है भाई? सजा तो दोनों हाल में बढ़ती, आप notice दे देते तब भी सजा बढ़ जाती, और notice नहीं देते दिए और सजा बढ़ा दिए तब भी सजा बढ़ गई। तो फिर इसमें इतना बवाल क्यों हो गया, इसमें इतना Supreme Court के खिलाफ, Supreme Court ये High Court के खिलाफ एक्टिव क्यों हो गया? तो उसका रीजन यही है कि हमारा जो संविधान है, हमारा जो संविधान है वो हर प्रकार से न्याय करता है। ऐसा नहीं है कि किसी व्यक्ति को दोषी पा लिया गया है तो अब उसके खिलाफ एकदम रिजिड हो जाए। दोषी के भी अपने कुछ अधिकार हैं। मसलन Supreme Court ये बताना चाहता है कि उच्च न्यायालय जो है, जो ये जो राजस्थान High Court है, ये राजस्थान High Court को notice दिया जाना चाहिए था उन अभियुक्तों को। उससे क्या होता कि उन अभियुक्तों को भी अपने खिलाफ जो, मतलब अब जैसे High Court ने क्या किया, आदेश दिया, ठीक है, High Court ने क्या कर दिया, आदेश दे दिया, या जो सजा थी उसको क्या कर दिया, बढ़ा दिया। अब कोई भी सजा, सजा देना, ध्यान रखिए, सजा देना या बढ़ाना कुछ भी अगर हो रहा है तो स्वाभाविक सी बात है कि जो अभियुक्त हैं उनके पास में पर्याप्त समय होना चाहिए कि वो अपनी सफाई में कुछ कह सकें, अपनी सफाई में क्या कर सकें, कुछ कह सकें। जैसे कि आप सब लोगों को मालूम है कि आपको मालूम है अनुच्छेद 22 में Article 22 जो है, भारतीय संविधान का अनुच्छेद 22 जो है, उसके खंड एक में कहा गया है कि किसी भी व्यक्ति को विधि परामर्श से, विधि व्यवसायी से परामर्श लेने से नहीं रोका जाएगा। तो अगर आपने यहां पर सीधे बढ़ा ही दिया, notice दिया ही नहीं, तो परामर्श देने का मौका ही कहां मिला, है ना। वो जो एक परामर्श देने का मौका मिलना चाहिए था वो तो मिला ही नहीं, और जब परामर्श देने का मौका नहीं मिला तो कहीं ना कहीं Article 22.1 क्या हो गया, वायलेट हो गया। तो इस तो यही चीज कही जाती है हमेशा कि Supreme Court जो है वो हमारे मौलिक अधिकारों का क्या है, हमारे मौलिक अधिकारों का संरक्षक है। और इसका एक ताजा तरीन उदाहरण आपको यहां पर देखने को मिल रहा है कि किस तरीके से जो व्यक्ति भले ही दोषी सिद्ध हो गया है उसे अपराध की सजा मिलनी चाहिए, बावजूद उसके भी उसके कुछ फंडामेंटल राइट्स हैं, उसे आप वायलेट नहीं कर सकते हैं, और इसीलिए notice दिया जाना जरूरी है। हालांकि Supreme Court ये मानता है, Supreme Court की जो बेंच है उसमें दो जज हैं। एक जज का नाम आप देख सकते हैं यहां पर, जस्टिस बी आर गवई है, बी आर गवई, और दूसरे जस्टिस जो थे Supreme Court की इस बेंच के दूसरे जस्टिस जो थे उनका नाम था पी आ, नारायण नाम था शायद, सॉरी नरसिंहा, नरसिम्हा, ठीक है, तो पी नरसिम्हा, तो ये है पी नरसिम्हा। अच्छा नाम लिखा ही है यहां पर, सॉरी, ये पी नरसिम्हा है और ये कौन है, जस्टिस बी आर गवई। तो इन दोनों लोगों की खंडपीठ ने ये बात कही है, ठीक। तो मामला क्या है ये आपको समझ में आ गया होगा, सिम-, सिंपल सा मामला आपको यहाँ पे, ठीक है। अब वही बात यहां आ जाती है, इसमें कहा गया है कि कोई संदेह नहीं कि उच्च न्यायालय स्वप्रेरणा से शक्तियों का प्रयोग कर सकता है या नहीं कर सकता है। बिल्कुल कर सकता है। इसको आप बोलते हैं सुमोटो, इसको क्या बोलते हैं आप, सुमोटो, ठीक। यानी कि Supreme Court ये कह रहा है कि निश्चित रूप से जो हाई कोर्ट्स हैं वो अपनी सुमोटो शक्ति का प्रयोग कर सकते हैं, यानी स्वप्रेरणा से शक्तियों का प्रयोग करना, स्वप्रेरणा से शक्तियों का प्रयोग करने को एक टर्म दिया जाता है सुमोटो, ठीक है। तो ये सुमोटो का प्रयोग कर सकते हैं और सजा को क्या कर सकते हैं, बढ़ा सकते हैं। पर बात मुद्दे की वही है, देखिए दो तीन चीजों में फंसिएगा नहीं इसमें कि अपील करी गई है कि नहीं करी गई है, जब दोषी हो गए हैं तो क्या हम अपील कर सकते हैं उच्चतम न्यायालय में कि नहीं कर सकते हैं, हम अपने विधि व्यवसायी से परामर्श ले सकते हैं कि नहीं ले सकते हैं, High Court अपनी मर्जी से सजा दे सकता है कि नहीं दे सकता है, Supreme Court दखलंदाजी क्यों करता है, ये सारे मामले कहीं ना कहीं इससे जुड़ते हुए दिखाई दे रहे हैं आपको, ठीक है। तो यही कहा गया कि भाई कर सकते हो अपनी मर्जी से काम, लेकिन इसका मतलब ये थोड़ी है कि आप सूचित नहीं करोगे, सूचित करोगे, पूर्व सूचना दिया जाना चाहिए। और अपराध जो है वो चार व्यक्तियों की मृत्यु का है, मृत्यु का नहीं हत्या का है।
तो मामला संगीन है। Supreme Court ने आगे इस याचिका पर गौर करते हुए, अब जब वो या नहीं माने तो मामला Supreme Court तक पहुंच गया। भाई High Court में जो मामला गया उस High Court के मामले को Supreme Court ने देखा तो ये मामला सामने आया। तो Supreme Court ने कुछ और चीजें भी पाई हैं। Supreme Court ने यह भी पाया है कि शीर्ष अदालत ने कहा है कि वर्तमान अपीलकर्ता के खिलाफ मामला दुर्लभ मामलों में दुर्लभ स्थिति में आता है या श्रेणी में आता है, और इस चीज की जांच, कुछ मामले हैं जो दुर्लभ हैं लेकिन दुर्लभ से भी दुर्लभ यानी दुर्लभतम जो मामले हैं उनमें में से ये केस आता है, लेकिन इस दुर्लभतम मामले वाले केस को वो जो आ, वो जो सेशन कोर्ट है वो क्यों नहीं देख पाई, वो जो High Court है उस चीज को समझ क्यों नहीं पा रही है, ये चीज मिसिंग है यहां पर, ये भी बोला है Supreme Court ने। मतलब Supreme Court का ये मानना है कि जो सेशन कोर्ट थी उसने सजा कम क्यों दी, इसका मतलब ये है कि कहीं ना कहीं Supreme Court ने इस मामले को सामान्य मामले की तरह दिया है, तभी वहां पे आजीवन कारावास जैसी बात करी गई। तो एक ये भी बात कही गई है उसमें। तो एक तरीके से राजस्थान High Court के साथ साथ लोअर कोर्ट्स जो हैं उनको भी बोल दिया गया है कि भाई ठीक तरीके से न्याय किया जाए। उच्चतम न्यायालय ने निर्देश दिया था, उच्च न्यायालय ने निर्देश दिया था कि अपीलकर्ताओं को ipc की धारा 302 के तहत दंडनीय अपराध के लिए जीवन भर कारावास की सजा भुगतनी होगी। तो अब आप सोच रहे होंगे कि जो सेशन कोर्ट था उसने भी आजीवन कारावास की सजा दी थी और इन्होंने भी जीवन भर कारावास की सजा दी थी, उसका अंतर क्या हो गया? देखिए, आजीवन कारावास, आजीवन कारावास की सजा जो थी, कारावास की जो सजा थी, ये लोअर कोर्ट से मिली थी। ये लोअर कोर्ट से या सेशन कोर्ट से ये सजा जो है इन अपराधियों को मिली थी, जिसके खिलाफ उन्होंने उन्होंने High Court में क्या किया था, अपील किया था। दोष सिद्धि जो था, दोष सिद्धि के खिलाफ जो है यहां पर याचिका दी थी। और जब इस मामले की जांच High Court ने करी, राजस्थान High Court ने जब इस मामले की जांच करी, तो आजीवन कारावास की सजा को मृत्यु तक आजीवन कारावास, मृत्यु तक, जब तक मृत्यु ना हो जाए तब तक आजीवन कारावास, यानी आजीवन कारावास में थोड़े समय बाद आप जो है वो आप अपील कर सकते हैं या फिर मुरव्वत दी जा सकती है कि ठीक है भाई, मोस्टली आपने समय बिता लिया तो जाइए। लेकिन इसमें कहा गया ना मृत्यु तक आजीवन कारावास, ठीक है। तो आजीवन कारावास की सजा को किसमें बदल दिया गया? मृत्यु तक आजीवन कारावास की सजा में बदल दिया गया। तो इसी पे Supreme Court ने कहा है कि आपने आजीवन कारावास की सजा को मृत्यु तक आजीवन कारावास की सजा भी कर दी और जो अपील करता है इनको बताया भी नहीं, notice नहीं दिया पूर्व में, तो notice देना चाहिए, ठीक है।
अब ये जो आजीवन कारावास की सजा हुई है, ये किसके तहत हुई है? ये ipc की धारा 302 के तहत हुई है। तो आज के इस सेशन में एक तो आपको ये भी जानना जरूरी हो गया, दूसरा बार बार दोष सिद्धि का मामला आ रहा है तो ये भी आपको जानना जरूरी हो गया, और जब ये सब चीजें चल ही रही हैं तो गिरफ्तारी का भी एक मामला बनता है कि गिरफ्तार होते हैं तो आपको किस प्रकार के संरक्षण दिए जा सकते हैं, किसी अपराधी के को लेकर के किस प्रकार के संवैधानिक प्रावधान है उस पर ऊपर, ऊपर चर्चा करेंगे। तो अपराधियों के संरक्षण से संबंधित संवैधानिक प्रावधान क्या है हमारे यहाँ? अपराधियों के संरक्षण से संबंधित संवैधानिक प्रावधान में एक तो अनुच्छेद 20 है। Article 20 कहता है अपराधों के लिए दोष सिद्धि के संबंध में संरक्षण है हमारे यहाँ। अपराधों के लिए दोष सिद्धि के संबंध में क्या है? संरक्षण है। अब दोष सिद्धि के संबंध में संरक्षण किस प्रकार से है, आइए उसको देख लेते हैं एक बार। ठीक है, उसको भी एक बार देख लेते हैं। देखिए, अपराधों के दोष सिद्धि में संरक्षण इस प्रकार से है कि जब भी कभी किसी व्यक्ति को गिरफ्तार किया जाता है तो आर्टिकल नंबर 20 में तीन प्रोविजन दिए गए, जिसमें एक में यह कहा गया है कि जो कार्योत्तर विधियां हैं, कार्योत्तर कार्योत्तर विधियों से संरक्षण, विधियों से संरक्षण की बात करी गई है इसमें। एक तो ये संरक्षण की बात हुई है, ये Article 20.1 है, कार्योत्तर विधियों से संरक्षण। ठीक है, जिसे बोलते हैं protection of ex post, protection of ex post facto. तो इसका मतलब क्या हो जाता है, कार्योत्तर विधियों संरक्षण का मतलब हो गया कि कोई व्यक्ति जिसे गिरफ्तार किया गया है उस समय जो विधियां हैं, उस समय जो निमित्त विधियां हैं, उस विधियों का उसने क्या किया हो, हनन किया हो। यानी इसको साधारण भाषा में ऐसा समझा जाए कि मौजूदा कानून के तहत कोई कार्य ऐसा हुआ है कि जो मौजूदा कानून है उसे वायलेट किया जा रहा है किसी व्यक्ति के द्वारा। जिस समय अपराध किया गया है, जिस समय कार्य किया गया है, अपराध का कार्य किया गया है, उस समय जो कानून है उस कानून को अगर तोड़ा गया है तो सजा मिलेगी, अन्यथा नहीं मिलेगी। इसीलिए बोला गया कार्योत्तर विधि। कार्योत्तर विधि का मतलब जब कार्य हो गया उसके बाद कोई विधि बनाई गई, यानी कोई ऐसा कानून बनाया गया, काम आज हुआ है, विधि बाद में बनी है, तो उस विधि के अनुसार आप सजा नहीं दे सकते हैं। मसलन एक व्यक्ति जिसने कोई अपराध किया था, उस अपराध की सजा जो है वो पांच साल का कारावास है। पांच साल का क्या है? कारावास, कारावास। और ये घटना जो है 2022 की है।
अब सजा होते होते 2022 से 2024 हो गया, जो कि हमारे यहाँ आसानी से हो ही जाता है, तो 2022 से 2024 हो गया। अब 2022 में जो उसने अपराध किया था उस समय उसकी सजा जो थी वो पा-, पांच साल थी, लेकिन जब तक वो दोष सिद्ध हुआ तब तक 2024 हो गया और उस अपराध की सजा अब 10 साल हो गई है, 10 साल कारावास। तो अब जो व्यक्ति है उसे 10 साल की सजा दी जाएगी या 5 साल की सजा दी जाएगी? तो यही यहां कहा जा रहा है, कार्य जब हुआ है उस समय उस कार्य की सजा 5 साल थी तो 5 साल ही मिलेगी। या यूं कह सकते हैं कि कोई अपराध के लिए किसी ने कोर्ट में अपील करी, पर कोर्ट ने ये देखा 2022 में, 2022 में देखा कि 2020 के अनुसार तो उसे सजा ही नहीं दे सकती थी, ये तो नियम ही नहीं बना था, इस, इस तरीके के अपराध के लिए नियम ही नहीं बना था, और 2024 में उसका नियम बना है तो आप उसे सजा 2024 में 2022 में किए गए अपराध के अनुसार नहीं दे सकते। यानी पिछली गलती जो हमने करी है उसके लिए अगर कानून था तब तो उस कानून के अनुसार सजा मिल जाएगी, कानून ही नहीं था उस, उस गलती का तो सजा नहीं मिल पाएगी। दूसरा क्या है, एक तो कार्योत्तर विधियों का संरक्षण है, दूसरा जो है दोहरे दंड से प्रोटेक्शन है, डबल जियो पैरडी जिसको बोलते हैं, ठीक है, दोहरे दंड से संरक्षण, दोहरे दंड से संरक्षण की बात इसमें करी गई है। इसका क्या मतलब है? दोहरे दंड से संरक्षण का मतलब हो गया कि किसी व्यक्ति ने एक कोई अपराध किया है, उसका उस पर ट्रायल हुआ, ट्रायल में दोष सिद्ध हुआ, दोष सिद्ध होने के बाद उसे सजा भी मिल गई, अब दोबारा उसका ट्रायल नहीं हो सकता है, दोबारा दोष सिद्ध इसके ऊपर नहीं चलाई जा सकती है, दोबारा उसे सजा नहीं दी जा सकती। लेकिन यहां यह ध्यान रखना जरूरी है कि यदि अगर कोई व्यक्ति जो किसी अपराध में आया था उसके ऊपर ट्रायल हुआ, दोष सिद्ध नहीं हो पाया और वो रिहा हो गया, तो क्या उसे दोबारा ट्रायल किया जा सकता है? तो किया जा सकता है। मतलब एक बार दंड जब दे दिया गया तब दोबारा उसी अपराध के लिए दंड नहीं मिलेगा। लेकिन अगर दंड नहीं दिया गया है, उस अपराध के लिए दंड नहीं दिया गया है और आप बरी हो गए हैं और दोबारा उसकी फाइल खोली गई है, तो पाया गया कि अरे ये तो सजा के पात्र था, तो आपको सजा मिल सकती है। ठीक है, तो यहां पर जरूरी है कि उसे सजा मिली हो। और तीसरी बात यहां पर कही जाती है जिसे कहा जाता है आत्म आत्म अभिशंसन से संरक्षण, आत्म अभिशंसन से संरक्षण। तो आत्म अभिशंसन से संरक्षण का मतलब क्या हो गया? किसी भी व्यक्ति को जबरदस्ती अपने ही खिलाफ गवाही देने के लिए मजबूर नहीं किया जाएगा।
पूछा जा सकता है, लेकिन आप मजबूर नहीं कर सकते हैं कि तुम अपने खिलाफ गवाही दो, ठीक है। तो ये तीन चीजें जो है आर्टिकल नंबर किससे हैं, आर्टिकल नंबर 20 से हैं। एक तो ये हमको प्रोटेक्शन देती हैं, ठीक। दूसरी बात हम करेंगे यहां पर, ये बात आपको Article 20 में समझ में आ गई होगी। दूसरी बात करेंगे, अनुच्छेद 22 में लिखा है कुछ दशाओं में गिरफ्तारी, कुछ दशाओं में, कुछ दशाओं में गिरफ्तारी और निरोध से संरक्षण। एक बात यहां पर यह लिखी हुई है। तो कुछ दशाओं में गिरफ्तारी एवं निरोध से संरक्षण की जब यहां पर बात आ जाती है तो Article 22 का मामला हो जाता है, अनुच्छेद 22 का मामला हो जाता है, ठीक है। जिसमें यह कहा गया है, इसके पॉइंट वन में क्या कहा गया है, इसके पॉइंट वन में कहा गया है कि किसी भी व्यक्ति को यथाशीघ्र, यथाशीघ्र क्या कर दिया जाना चाहिए, उसे गिरफ्तारी का कारण बताना चाहिए। गिरफ्तारी का कारण, यानी कि किसी व्यक्ति को यथाशीघ्र गिरफ्तारी के कारण जानने से वंचित नहीं किया जाएगा या उसे बताने से वंचित नहीं किया जाएगा। दूसरा, दूसरा इसी में ही यह बात भी कही गई है कि किसी भी व्यक्ति को जिसे गिरफ्तार किया गया है उसे अपने लिए विधि व्यवसायी, विधि व्यवसायी से परामर्श लेने, विधि व्यवसायी से परामर्श लेने से रोका नहीं जाएगा। ये दो चीजें हैं, इन दो चीजों से वंचित नहीं किया जाएगा। ये पॉइंट Article 22.1 में लिखी गई है। इसी के पॉइंट टू में यदि अगर हम जाएंगे, यानी अनुच्छेद 22.2 में अगर हम जाएंगे तो हमें मिलेगा कि गिरफ्तारी जिस स्थान पर करी गई है वहां से लेकर के गिरफ्तारी करने के बाद जो मजिस्ट्रेट का जो न्यायालय है वहां तक ले जाने में जो समय लगेगा उस समय को छोड़ दिया जाए तो अन्य 24 घंटे से अतिरिक्त आप गिरफ्तार नहीं कर सकते हैं। यानी किसी भी व्यक्ति को गिरफ्तारी के 24 घंटे के भीतर निकटतम मजिस्ट्रेट के न्यायालय के समक्ष प्रस्तुत करना पड़ेगा। इसमें यात्रा का समय एक्सक्लूडेड है। यह बात पॉइंट टू में लिखी है। और पॉइंट थ्री में यह बात भी लिखी गई है कि ये जो नियम है, ये जो नियम है पॉइंट वन और पॉइंट टू में, ये नियम जो है उन पर लागू नहीं होंगे। ये पॉइंट वन और पॉइंट टू वाले जो नियम हैं ये उन पर लागू नहीं होंगे जिन पर कह सकते हैं कि कोई जैसे अंतर्देशीय या यूं कह सकते हैं अन्य देशीय शत्रु है, अगर कोई ऐसा व्यक्ति गिरफ्तार हुआ है जो दूसरे देश से आया है, अन्य देशीय शत्रु है, जैसे मान लेते हैं कोई आतंकवादी वगैरह है, तो उसके ऊपर ये नियम लागू नहीं होंगे कि उसको गिरफ्तार करने से पहले हम बताएं, उसे हम ये सुविधाएं दें। ये सामान्य तौर पर के लिए किया जा रहा है, ठीक है, हमारे यहाँ के लिए किया जा रहा है। निवारक निरोध अधिनियम के अंतर्गत किसी व्यक्ति को अगर गिरफ्तार किया गया है तो उस पर भी ये कई बार ये नियम लागू नहीं होता है। तो ऐसा नहीं कि सब पर लागू होगा, पर लागू होगा सामान्य रूप से अगर देखा जाए तो।
ठीक है, तो ये आपको Article 20 और 22 के रेफरेंसेस भी देखने को मिले। तो ये वाला जो आप देख रहे हो ना, अपराधों के लिए दोष सिद्धि से संरक्षण। अच्छा, इसमें यह भी कहा गया है किसी भी व्यक्ति को तब तक अपराधी नहीं माना जाएगा जब तक दोष सिद्ध ना हो जाए। अब आपने देखा कि वो जो सेशन कोर्ट था, सेशन कोर्ट जो था, उस कोर्ट में उन्हें दोष सिद्ध कर दिया गया, लेकिन वो उससे संतुष्ट नहीं थे। इसका मतलब वो अपने आप को अभी भी दोष सिद्ध मानते हैं, भले ही छोटे कोर्ट ने कह दिया हो, तो अभी वो सजा दी नहीं जा सकती है। अगर इसमें क्या कर दिया गया, अपील कर दिया गया। अब इसमें अपील कर दिया गया, अपील कर दिया गया तो अभी सजा नहीं दी जा सकती। कहां दे दिया गया appeal? Supreme court, sorry high court में दे दी गई थी अपील, ठीक है ना। तो वो इसी इसी इस्तेमाल के तहत कह सकते हैं कि इसी फंडामेंटल राइट के तहत कार्य जो है वो किया गया। अब क्योंकि ये भी कहा गया है कि जो अपराधी थे उन्होंने चार लोगों की हत्या करी है, तो उनके ऊपर धारा 302 लगाई गई है। अपराधी की धारा जो है उसमें हत्या की जो अपराध की धारा है वो क्या है, ipc की धारा 302। तो थोड़ा सा 302 के बारे में जान लेते हैं। 302 जो है ऐसे व्यक्ति के ऊपर लगाया जाता है जब किसी ने, जब किसी का दोष ऐसा सिद्ध हो गया हो कि किसी व्यक्ति ने सामने वाले व्यक्ति को इस प्रकार चोट पहुंचाई है जानबूझ करके कि वो उसकी मृत्यु हो जाए, या ऐसा कार्य किया है कि उसकी मृत्यु हो जाए, तब जाकर के वहां पर आजीवन कारावास या मृत्युदंड और इसके साथ साथ आर्थिक दंड जो है वो लगाया जा सकता है। तो इसमें से लोअर कोर्ट ने क्या किया, आजीवन कारावास की सजा दी, और High Court ने क्या किया, आजीवन कारावास को मृत्यु तक बढ़ा दिया। ठीक है, समझ में आ रही बात? ipc की धारा 302 हत्या के लिए जरूरी तत्व क्या है? सबसे पहले तो जरूरी तत्व है इरादा। इरादा होना चाहिए, मतलब मौत का कारण बनने का इरादा, मौत का, मौत का कारण बनने का इरादा, मतलब समझ रहे हैं ना आप? मतलब यह है कि कार्य जो किया गया है, कोई भी कार्य ऐसा किया गया है जिसका इरादा ऐसा था कि किसी की मौत का वो कारण बन जाए। कोई कार्य आप इस तरीके से करते हैं कि किसी की आपके आपके उस काम करने से किसी व्यक्ति की मृत्यु हो जाए, इस इरादे से अगर आप कोई कर रहे हैं तो इसको बोला गया जानबूझ करके इस तरीके से काम करना। तो ये इरादा शो होना चाहिए। अब ये इरादा तो शो हो रहा है, मारपीट करी है तुमने खुलेआम जो है, जानबूझ करके मारपीट करी है और फिर मार डाला है चार लोगों को, तो ये तो इरादा शो हो रहा है। कारण, कारण क्या है? कारण का मतलब यहां पर हमको लिखना है कि अपराध जो है वो इस तरीके से किया जाना चाहिए कि उसके द्वारा किए गए जो काम है उससे मृत्यु स्पष्ट झलक रही हो। तो कारण भी हमको यहां पर स्पष्ट रूप से देखना चाहिए, यानी अपराध जो है वो इस ज्ञान से किया जा रहा है, अपराध जो है इस ज्ञान से किया जा रहा है कि हाँ इससे हमें मृत्यु करनी है सामने वाले की, ऐसा काम किया जा रहा है। दोनों चीजें।
अब जब यह अपराध सिद्ध हो जाता है, वैसे कई सारे सारे ऐसे अपराध होते हैं कि एक जो होता है वो वादी होता है और एक होता है प्रतिवादी पक्ष। एक पक्ष ने दूसरे पक्ष के ऊपर आरोप लगाया है और दूसरे पक्ष पे आरोप सिद्ध हो गया है तो इसको तो सजा मिलेगी। तो कुछ कार्य ऐसे होते हैं जिसमें सजा देने से पूर्व न्यायालय इन दोनों के बीच में समझौता कर देता है कि भाई ठीक है, नहीं तो सजा हो जाएगी। अब अगर ये समझौते के लिए दोनों तैयार हो जाते हैं तो वो सजा नहीं दी जाती और मामला जो है कोर्ट के द्वारा, समझौते के द्वारा ख़त्म कर दिया जाता है। लेकिन यहाँ ये कहा गया है कि जब हत्या का मामला हो और धारा 302 सिद्ध हो गई हो तो भले ही दूसरा पक्ष पहले पक्ष के साथ समझौता करने के लिए तैयार हो और पहला पक्ष भी दूसरे पक्ष के साथ तैयार हो, तब भी इसमें कोई फायदा नहीं है, सजा मिलेगी ही मिलेगी। नहीं तो ये तो बढ़िया है, सामने वाले की हत्या करो, उसके बाद उसके परिवार वाले से माफी मांग लो, परिवार वाला माफ भी कर दे, तो <laughs> ये तो फिर कोई बात नहीं हुई, है ना। तो ये वाला एक ऐसा कह सकते हैं श्रेणी है, इस अपराध की श्रेणी ऐसी है जिसमें समझौता नहीं किया जा सकता, समझौते योग्य अपराध नहीं है ये। और इसमें समझौते के लिए रिक्वेस्ट तो करने की बात ही नहीं बनती है, High Court या Supreme Court या कोई भी कोर्ट इसमें समझौते के लिए रिक्वेस्ट तो बिल्कुल ही नहीं कर सकता है। अब जैसे तलाक वाला केस होता है या कुछ इस तरीके का दूसरा केस हुआ, समझौता करने का प्रयास किया जाता है, लेकिन यहां तो नहीं होगा। इस केस में क्या जमानत होती है? तो जमानत होने की संभावना ना के बराबर है, ना के बराबर, मतलब ऐसा नहीं कि संभावना नहीं है, है लेकिन ना के बराबर। तो संभावना कैसे है? आप पहले हाई मतलब सेशन कोर्ट में जाएंगे, जिला जज, वहाँ जिला जज उसको आपकी अपील को रिजेक्ट करेगा, फिर आप High Court जाएंगे, High Court आपकी जज आपकी अपील को रिजेक्ट करेगा, हालांकि High Court के पास है शक्ति कि उस चीज़ को एक्सेप्ट कर सके कुछ कारणों के साथ। उसके बाद आप Supreme Court जाएंगे तो Supreme Court अपराध की प्रवृत्ति को देखते हुए आपकी कुछ जमानत मांग मान सकती है, लेकिन ना के बराबर है। इस तरीके के अपराध में High Court जो है वो जमानत लगभग लगभग ना के बराबर देती है। तो उम्मीद करते हैं कि आपको ये जो सेशन है इसमें जो पॉइंट्स मैंने आपको बताए हैं वो आपको सब समझ में आए होंगे, स्पष्ट हुए होंगे। तो मुलाकात करेंगे इसी तरीके के दूसरे इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ अगले सेशन में। तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।